Hello guys, saving fund channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों S B E M C India की सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड हाउस कंपनी है, जिसके यहाँ पर बहुत सारे म्यूचुअल फंड प्लान है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एस बी एक नया Nfo यानी कि New Fund offer लेकर आ रहा है, जिसका नाम है S B I automotive opportunities fund, जो कि दोस्तों 17 मई 2024 को है जो लॉन्च हो रहा है। तो चलिए जानते हैं इस दमदार Nfo की पूरी डिटेल। तो जैसा कि दोस्तों इसके नाम से ही पता चल रहा है, ऑटोमेटिव यानी कि two wheeler, car, buses, trains और एरोप्लेन बनाने वाली कंपनीज के पार्ट्स और सामान बनाने वाली जो कंपनीज हैं उनको यहाँ पर ऑटोमेटिव कहा जाता है। और एक डेटा के अकॉर्डिंग दोस्तों इंडिया इसमें फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री है, क्योंकि दोस्तों दुनिया भर में बनने वाली गाड़ियों की बात करें तो यहाँ पर नंबर वन पर चाइना, सेकेंड नंबर पर अमेरिका, उसके बाद दोस्तों इंडिया का ही नंबर आता है। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों साल 2023 में इंडिया में इस इंडस्ट्री का साइज था लगभग 10 लाख करोड़ रुपए, जो कि दोस्तों साल दो हज़ार उनतीस तक 16 लाख करोड़ रुपए होने की उम्मीद है। और ग्रोथ का सबसे बड़ा रीजन है हमारी पॉपुलेशन और उनकी बढ़ती हुई डिमांड, क्योंकि अगर आज आपके पास कोई भी मान लीजिए फोर व्हीलर गाड़ी नहीं है तो आप भी यहाँ पर आने वाले चार से लेकर पाँच सालों में एक गाड़ी जरूर खरीदेंगे, या अगर आपके पास है तो उसको चेंज करेंगे। यहाँ पर दोस्तों किस तरह की automotive companies Indian stock market में लिस्टेड है और इस सेक्टर ने कितना है जो रिटर्न्स बनाकर दिया है। दोस्तों यहाँ पर एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऑटो इंडेक्स की बात करें तो इंडिया की टॉप ऑटोमेटिव कंपनी इस इंडेक्स में 16 कंपनी है, जैसे कि यहाँ पर Mahindra and Mahindra, Tata Motors, Maruti Suzuki, Bajaj Auto और आइसर मोटर्स जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज अवेलेबल हैं। जिसमें रिटर्न्स की बात करें तो इस निफ्टी इंडेक्स ने पिछले सिर्फ एक साल में 71.7 परसेंट का रिटर्न्स दिया है, पिछले तीन साल में 33.9 परसेंट का, जबकि लास्ट फाइव ईयर की बात करें तो इस इंडेक्स ने यहाँ पर 23.3 परसेंट का जो रिटर्न्स जनरेट किए हैं। और SBI के दोस्तों ऑटोमेटिव फंड इसी इंडस्ट्रीज की कंपनीज में है जो इन्वेस्टमेंट करेगा। यहाँ तक दोस्तों सीमित नहीं रहेगा, इस फंड का पैसा मल्टी कैप फंड जो मैनेजमेंट स्ट्रेटजी है यानी इस सेक्टर की लार्ज कैप, मिड कैप और जो स्मॉल कैप कंपनीज है उनके अंदर भी इन्वेस्टमेंट करेगा। तो आप समझ सकते हैं कि आने वाले टाइम में रिटर्न से वो काफ़ी ज़बरदस्त मिलेंगे। फंड मैनेजर दोस्तों इस इंडस्ट्रीज की ओईएम यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स उसमें भी है जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, यानी ऐसी कंपनीज जो अपने नाम और ब्रांड की कंप्लीट गाड़ी बनाती है, जैसे कि आइसर मोटर्स और मारुति सुजुकी। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट करेंगे ऑटो कंपोनेंट्स पार्ट्स बनाने वाली कंपनी में भी, ये वो कंपनियां जो गाड़ियों में लगने वाले पार्ट्स बनाती है। साथ ही साथ यहाँ पर ईवीज में यानी कि जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हैं उनमें भी इन्वेस्टमेंट होगा। तो आप इस फंड में दोस्तों मिनिमम पाँच हज़ार रुपये लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वहीं पाँच सौ रुपये से आप ऐसा भी शुरू कर सकते हैं। एग्जिट लोड इसका एक परसेंट होगा दोस्तों, यहाँ पर एक थीमेटिक फंड है, यानी वेरी हाई रिस्क की कैटेगरी का फंड है। अगर आपका इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पर चार से लेकर पाँच साल से ऊपर है, तभी आप इस फंड में जो इन्वेस्टमेंट करें। बाकी जो इसकी इंपॉर्टेंट डिटेल है, जब ये एनएफओ लॉन्च होगा तब पूरी कंप्लीट डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर है जो आ जाएगी। तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ऑल जरूर करें। Thanks for watching.